दोस्तों सुमवार को उस वक्त बॉलिवूड में हड़कम मच गया जब मुंबई की क्रैम ब्रांच ने शिल्पा शिटी के पती राच कुंद्रा को अशलील फिल्मों के मामले में गरफतार कर लिया था इसके बाद राच कुंद्रा को मुंबई के सेशन्स कोट में पेश किया गया जहां पर पोलिस ने कोट के सामने राच की हिरासत की मांग की कोट ने पोलिस की मांग को एकसेप्ट करते हुए राच को 23 जुलाई तक पोलिस हिरासत में भेज दिया है जब से ये मामला सामने आया है सोशल मीडिया पर इस मामले में शिल्पा शेटी के रोल पर भी सवाल उठ रहे हैं आपको पता दे कि शिल्पा शेटी राज कुंद्रा के वाइफ है और जब राज कुंद्रा का नाम अशलील फिल्मों के कारोबार में सामने आया है और ये भी कहा गया कि इस पूरे राकेट के मास्टर माइन को यौन नहीं बलकि राच कुंद्रा है तो ऐसे में शिल्पा शिटी का नाम आना भी लाज़मी है आपको बता दे कि राच कुंद्रा की गिरफतारी के बाद सोशल मीडिया पर शिल्पा शिटी को काफी टोल किया गया और ये भी कहा गया कि पती जब इस तरीके के काम कर रहा है तो पतनी को भी जरूर पता होगा आपको बता दे कि सोशल मीडिया पर ये खबर आग की तरह फैल गई जब राज कुंद्रा को गिरफतार किया गया तो शिल्पाशिटी का नाम भी सामने आया कि अश्लील फिल्मों के कारोबार में शिल्पाशिटी भी साथ में है अपने पती के लेकिन अब इन सब पर पुलिस की तरफ से भी जवाब आ गया है आपको बता दे कि मुंबई पुलिस ने बताया है कि शिल्पाशिटी का इस कारोबार में क्या रोल था क्या वो इस कारुबार में अपने पती के साथ थी क्या उश्लील फिल्मों के बारे में उन्हें भी पता था अगर आप भी यहीं जानना चाहते हैं तो पूरी स्टोडी को देखिए क्योंकि हम बताने वाले हैं कि मुम्बाइ पुलिस ने शिल्पा शिटी के रोल के बारे में क्या बताया मुम्बे पुलिस ने ये साफ कर दिया है कि पूरे मामले में अब तक शिलपाशीटी की कोई भूमी का नज़र नहीं आई है इसके साथ ये पुलिस ने बताया है कि मामली की जाँच कर रहे हैं और इस केस के पीडिटों से अपील कर रहे हैं कि वो आगया आगर क्राइम ब्रांच से संपर करें वो मामले पर उचित कारिवाई करेंगे मुंबे पुलिस के जॉइन कमिशनर आफ पुलिस ने भी कहा है कि हम इस मामले में अभी तक शिल्पाशीटी की किसी भी तरीकी की भूमी का नज़र नहीं आई है हम जाच कर रहे हैं, हम सबी पीडितों से अपील करते हैं कि वो आगया आए और क्राइम ब्रांच से कॉन्टाक्ट करें इसके साथ ये साफ हो गया है कि मुंबे पुलिस ने शिल्पाशीटी को क्लीन चिट दे दी है क्योंकि इस मामले में उनका कोई भी हात नहीं है